Jodha.
ये धारावाहिक किसी प्रकार की ऐतिहासिकता का दावा नहीं करता। तत्कालीन परिस्थितियों को दर्शाने के लिए आवश्यक और उचित नाटकीय रूपांतर किए गए हैं। ऐतिहासिक रूप से जोधाबाई के स्थान पर हरकाबाई, हीर कुंवर जैसे नाम इतिहास में प्रचलित हैं। ये धारावाहिक किसी भी सामाजिक परंपरा और पारिवारिक संबंधों का ऐतिहासिक दावा नहीं करता है। इसका उद्देश्य किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है।
शुक्रिया Jodha बेगम। अच्छा हुआ आपने रहीम को सुला दिया, वरना बहुत सताते हमें ये। अब अगर आपको कोई इस तरह रहीम के साथ देखता तो लगता कि आपका ही बेटा है।
हाँ तो है तो हमारे बेटे जैसा ही ना, इसलिए तो हमें ये छोटे अम्मी जान कहकर बुलाते हैं।
आदाब।
प्रणाम शहंशाह।
अच्छा Jodha बेगम, इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।
फिर शहंशाह को क्या हुआ छोटी अम्मी जान?
इससे पहले कि ये जाग जाए हम इन्हें सुला आते हैं, वरना फिर से शरारत शुरू कर देंगे। खुदा हाफिज।
लगता है रोज की तरह आज भी आपका दिन वैसे ही गुजरा। हमारा मतलब है कि अम्बे माँ के मंदिर जाकर।
नहीं, आज हम वहां पर नहीं गए थे। रहीम सलीमा बेगम को बहुत तंग कर रहे थे, तो हमने सोचा थोड़ी देर हम उसे संभाल लेते हैं, सलीमा बेगम को थोड़ी मदद मिल जाएगी। और वैसे भी वो आजकल अपनी पुस्तक लिखने में व्यस्त हैं।
वो लिखने में माहिर बनते जा रहे हैं और आप सुनाने में। वैसे कौन सी कहानी सुना रही थी आप उन्हें? हमें लगा कि आप उन्हें हमारी कहानी सुना रही हैं।
आपको कैसे पता?
हाँ, उन्होंने नींद में शहंशाह कहा तो हमें लगा कि शायद हमारी कहानी होगी।
सही कहा आपने। हम रहीम को आपकी और अपनी कहानी सुना रहे थे कि किस प्रकार शहंशाह एक उत्तम योद्धा है और एक शहंशाह को योद्धा होने के साथ साथ और भी बहुत कुछ होना पड़ता है। फिर रहीम हमसे पूछते कि शहंशाह कौन है, तो हमने उसे बताया कि शहंशाह वो हैं जो सदा अपनी प्रजा के बारे में भला सोचते हैं।
बहुत खूब।
मगर आपने उन्हें हमारे बारे में बता दिया, लेकिन क्या आपने उन्हें अपने बारे में बताया कि किस तरह एक बेगम ने एक ही पल में कायदे को बदल दिया, एक ही पल में सालों से चलती आ रही गुलामी को ख़त्म कर दिया?
हमने तो बस सच आपके समक्ष रखा था। दास प्रथा को समाप्त करने का निर्णय तो आप ही का था शहंशाह,
बजा फरमाया आपने Jodha बेगम कि अगर एक बेगम साथ हो, फ़र्ज़ में ईमानदार हो तो एक शहंशाह बहुत आगे तक जा सकता है, लेकिन अगर एक बेगम साथ ना हो तो, ईमानदार ना हो तो एक शहंशाह अकेला ही रह जाता है। फिर उसके लिए ज़िंदगी में किसी चीज़ के मायने नहीं होते सिवाय उसके फ़र्ज़ के। जैसा कि अम्मी जान कहती हैं कि शेर जंगल का शहंशाह होता है, उसकी किस्मत में लिखा होता है कि उसे अकेला ही चलना है, कोई इसके पास नहीं आता, सब उससे डरते हैं, सब उससे सच छिपाते हैं।
परंतु हमने आपसे कोई बात, ऐसा क्यों लगता है कि आप हमसे दूर होते जा रहे हैं शहंशाह? क्या हमारे प्रयासों में कोई कमी रह गई?
आपने अच्छा इंतजाम किया आदम खान।
जी बेशक, हमने पूरा ख्याल रखा है कि आपको किसी किस्म की तकलीफ ना हो और आपको वो सब कुछ मिले जिसके आप हकदार हैं।
इस इज्जत अफजाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है सूरज डूबने से पहले हम लौट आएंगे।
जी बिल्कुल, सूरज डूबने से पहले काम हो जाएगा और हम मंजिल पे होंगे।
हुजूर, एक अर्ज है। जंगल में शिकार बहुत है, मगर साल के इस मौसम में उनके लिए शिकार की कमी होने की वजह से यहां वहां छितराए हुए हैं। हमारा एक मशवरा है कि हमें दो टुकड़ियों में बंट जाना चाहिए, शिकार करने में आसानी होगी।
बेशक ये बहुत ही उम्दा ख्याल है। ऐसा करने से हम वक्त पे शिकार कर पाएंगे।
हाँ, मगर हम आपके साथ ही रहेंगे क्योंकि हमें जंगल की मालूमात है।
ठीक है, दो टुकड़ियां बनाई जाए।
पीर मोहम्मद साहब, हम नदी के किनारे पहुंचने ही वाले हैं।
कहिए। अच्छी बात है, फौरन मोर्चा लेते हैं।
हुजूर, हमें लगता है कि वहां हिरन है।
हम्म, नरनाल तैयार करते हैं।
नहीं हुजूर, हिरन बहुत तेज होते हैं, अगर बच गए तो नरनाल के धमाके से बाकी के शिकार भी होशियार हो जाएंगे। हमारी मानिए तो बस खंजर अपने साथ रखिए।
अच्छी बात है।
होशियार, लगता है बाज बहादुर के आदमी है। खत्म कर दो सबको, कोई बच ना पाए। आप फिक्र मत कीजिए, हम आप पर कोई आंच नहीं आने देंगे। आप निकलिए, हम संभालते हैं यहां पर। जाओ पकड़ो उसे, जाओ।
बख्शी बानो, आपको एहतियात बरतना चाहिए। अब आपके ऊपर अपनी ही नहीं, एक नन्ही सी जान की भी जिम्मेदारी है।
आदाब अम्मी जान।
जीती रहो।
आदाब भाभी जान।
आदाब।
बैठो। Ruqaiya, देखा, बख्शी इस हालत में भी वजन उठा रही है।
ये तो गलत है बख्शी बानो, इस वक्त आपको आराम की जरूरत है, आपको काम नहीं करना चाहिए।
Ruqaiya बेगम, अब हरम के इंतजामात आपके हाथों में हैं। बख्शी की खास बांदी तो अब है नहीं, तो एक अच्छी बांदी और काबिल ख्वाजा सारा का इंतजाम आपको करना है।
जी अम्मी जान। अब हम क्या करें? Jodha बेगम के फजलो करम से सारी पुरानी बांदियां अपनी खिदमत छोड़कर चली गई हैं और बाकी बेगमात को भी ये दिक्कत हो रही है। मगर आप फिक्र मत कीजिए, आज की तारीख में बख्शी बानो के लिए खास तिमारदार आ ही जाएगा।
ये मुनासिब रहेगा। लेकिन एक बात जरूर कहेंगे Ruqaiya, गुलामी हटाकर Jodha ने जो काम किया है वो बेहतर था, क्योंकि अब यहाँ जो भी काम करेगा वो दिल से करेगा, ना कि किसी दबाव में आकर।
बेशक अम्मी जान, लेकिन इस फैसले से बख्शी बानो के साथ साथ बाकी बेगमात को भी तकलीफ उठानी पड़ रही है और ये ठीक नहीं है। बांदियों और कनीजों को आजाद करने से पहले नई बांदियों की भर्ती करवा लेनी चाहिए थी, उन्हें ऐसे आजाद नहीं करना चाहिए था। खैर, अब हम आ गए हैं ना, हम सब ठीक कर देंगे। और बख्शी बानो, हम आज ही आपके लिए एक दाइमा और खिदमतगारों के इंतजामात करवा देंगे। चलते हैं अम्मी जान, खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज।
कौन हो तुम लोग? कौन हो तुम लोग? कौन हो? आदम खान, खुदा के वास्ते मेरी मदद करो। आदम खान मुझे बचा लो।
मदद करने तो आए हैं हम पीर मोहम्मद, और आपकी नहीं, हमारे आदमियों की। आ! आ!
आदम खान, आदम खान, क्या कर रहे हो?
हम पर हुक्म जमाते हो? हाँ हाँ, हम पर हुक्म जमाते हो, उसकी सजा मौत, मौत, मर। आ! तुम लोग निकलो, जाओ, पकड़ो उन सबको।
चलो। हुजूर, ये भाग रहा था और ये भी उसी टुकड़ी में शामिल था।
अगर ये पकड़ा गया और मुंह खोल दिया तो सारी चाल उल्टी हो जाएगी। कमबख्त, तूने हमारे पीर साहब पर हमला किया। आ! आ! पीर बाबा को बाहर निकालो, हाकिम को बुलाओ।
हुजूर, अब कोई फायदा नहीं, पीर साहब अब हमारे बीच नहीं रहे।
हम उसे नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे।
नहीं हुजूर, आप ऐसा मत कीजिए, हम पहले ही पीर साहब को खो चुके हैं। अब आप आप तैश में मत आइए। हमारे लिए सबसे बेहतर यही होगा कि हम सब यहाँ से वापस लौट जाएं।
सही कहा।
समझ नहीं आता, महल में जाए बिना कैसे पता कर सकते हैं कि वो विश्वासघाती है कौन।
तुम सब अपनी मर्जी से हरम की खिदमत कबूल करते हो? जी हुजूर। तो अपने सनद और पहचान के कागजात तैयार रखो। सिपाही जल्द आकर तुम्हें महल के हरम में ले जाएंगे।
कितने लोग हैं ये?
कुल दस है हुजूर।
गुलामी खत्म होने के बाद ख्वाजा सराव और बांदियों ने अपनी मर्जी से हरम छोड़ दिया है, इसलिए वहां भर्ती चल रही है। उम्मीद है तुम लोगों को हरम के कायदे और वहां क्या करना है उसकी जानकारी होगी।
जी हुजूर।
हुजूर, मैं खाना अच्छा पका लेती हूँ।
हुजूर, मैं नाचता बहुत अच्छा हूँ और साफ सफाई भी।
मैं खौकासी में माहिर हूँ।
जो जानते हो वो यहाँ नहीं, हरम में दिखाना। जल्द ही हरम की तरफ रवानगी होगी।
हुजूर, आप कुछ भूल नहीं रहे? शुक्रिया हुजूर, आपको बंदे की खिदमत बेहद पसंद आएगी। चलो सब लोग।
पर इसका निर्णय तो एक माह बाद लेना था ना Jodha.
क्यों बुलाया सबको यहाँ?
कोई फैसला करने वाले हैं शहंशाह आज। सुनने में आया है कि वो उस अजीजा बांदी के खिलाफ है कुछ।
होशियार, नूरे तख्त, शहंशाह हिंद बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद तशरीफ ला रहे हैं।
हुजूर, फरियादी मजहर आपसे कुछ अर्ज करना चाहता है।
कहो, क्या फरियाद लेकर आए हो? क्योंकि जहां तक हमें याद है हमने कहा था कि हम एक महीने के बाद अपना फैसला सुनाएंगे, और आज आज भी हम वही कहेंगे कि तुम्हें एक महीने के पूरे होने का इंतजार करना होगा हमारे फैसले के लिए।
गुस्ताखी माफ हो हुजूर, मगर मुझे और वक्त नहीं चाहिए।
क्या तुम हमारे फैसले के खिलाफ जा रहे हो?
नहीं शहंशाह, मैं तो बस ये बताना चाहता हूं कि मैंने फैसला ले लिया है। अब मैं अजीजा से निकाह नहीं करूंगा।
ये दीवाने खां से कोई मजाक नहीं। जहां जब चाहे तुम अपना फैसला लेकर आ जाओ।
यह सच है हुजूर, मैं अजीजा से निकाह नहीं कर सकता। यह मेरे लिए नहीं है।
क्या? कल तक तुम जिससे मोहब्बत करने का दावा करते थे, आज आज इसी के खिलाफ खड़े हो। कहां गई तुम्हारी मोहब्बत?
हुजूर, मोहब्बत की इमारत यकीन की जमीन पर खड़ी होती है।
मतलब?
अजीजा ने मेरी जमीन मुझसे छीनी है। वो सारी बातें इसने छुपाई जो मुझे जानने का पूरा हक था। ये मुझसे बिना बताए किसी और शख्स से मिलती रही।
कैसे?
हुजूर, मुझसे मिलने से पहले ये किसी और से निकाह करने वाली थी और ये भी बात इसने मुझसे नहीं बताई। इन दिनों ये लगातार उस शख्स से मिलती रही। जब मैंने इसको उसके साथ पकड़ा तो इसके पास मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं था कि इसने ऐसा क्यों किया।
अपने स्वजनों के मंगल के लिए अम्बे माँ के मंदिर गए थे प्रार्थना करने के लिए।
इतनी रात गए?
हाँ, वो दिन में नहीं जा पाए थे ना, तो संध्या होते तक हमारा मन अशांत हो गया था, इसलिए।
आप ही बताइए हुजूर, अगर ये मुझसे मोहब्बत करती तो ये सच्चाई क्यों छुपाती? हुजूर आप ही बताइए, मेरे पास दूसरा रास्ता क्या है सिवाय आपके पास फरियाद करने का? मुझे लगता है कि मैंने अपनी बचपन की दोस्त रुखसाना को छोड़कर बहुत बड़ी गलती की है। उसी की सजा मिली है मुझे।
वाह खुदा वाह, हम कायल हो गए हैं आपकी कारसाजी के। सही वक्त पर सही मुकदमा आया है जलाल के सामने। वाह।
क्या तुमने इसे सच नहीं बताया? इसे झूठ बोलकर तुमने बहुत गलत किया है, क्योंकि एक रिश्ते की बुनियाद यकीन से ही होती है और तुमने उस यकीन को खो दिया है।
शहंशाह, मैं अभी इनसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। ये बात सच है कि मैंने इन्हें कुछ नहीं बताया, पर मैं ये नहीं जानती थी कि मैं इनसे ये सब कैसे कहूंगी। मुझे डर था कहीं इन्हें बुरा ना लग जाए। शहंशाह, मैं बहुत ज्यादा डर गई थी, लेकिन शहंशाह, मेरे मन में कोई मैल नहीं है, कोई मैल नहीं है मेरे दिल में। मैं सच कह रही हूँ शहंशाह।
फिर भी हम कहेंगे कि इस पे यकीन ना कर, इसे झूठ बोलकर, इसे सच ना बताकर तुमने बहुत बड़ी गलती की है। इस गलती की सजा तो हम तुम्हें दे ही नहीं सकते हैं, क्योंकि सजा तुम खुद भुगत रही हो। जो इंसान जो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता था, आज वही अपनी मोहब्बत के खिलाफ है। हमारा फैसला है मजहर कि तुम जिससे चाहे निकाह कर सकते हो। दरबार बर्खास्त।
देखा Jodha बेगम, हमने आपसे कहा था ना कि बचपन की दोस्ती इस दो दिन की मोहब्बत से बड़ी होती है, और आज वही हुआ। एक एक करके आप अपनी सारी जीती हुई बाजी हारती जा रही हैं। खुदा हाफिज।
शहंशाह, शहंशाह,
तखलिया, बोलिए Jodha बेगम, क्या काम है आपको हमसे?
हमें आपसे कुछ बात करनी है।
बात तो आप हमेशा करती हैं, लेकिन बात बताती कहाँ हैं आप?
क्षमा चाहते हैं शहंशाह, परंतु हमें आपका निर्णय ठीक नहीं लगा। हम मजहर और अजीजा के विषय में बात कर रहे हैं। अजीजा ने कोई पाप नहीं किया है। हर किसी का एक बीता हुआ कल होता है, एक अतीत होता है, और किसी के अतीत के कारण उसके वर्तमान और भविष्य का निर्णय नहीं लिया जा सकता है।